इस वीडियो के अंदर हम लोग एक ऐसी चीज़ पर बात करने वाले हैं जो मेरे इसाब से हर एक IITJS पिरेंट का कही न कहीं ड्रीम होता है और वो है गेटिंग टॉफ फिफ्टी रैंक टॉफ फिफ्टी रैंक कैसे लाई जाती है इस वीडियो में आप जानेंगे मेरे थुरू मेरा नाम है प्रशान जैन और सबसे पहले मैं अपने आपको इंटेडियूस कर देता हूँ सो यह मैं हूँ आपके सामने भी दिख रहा हूँ ठीक है? सबसे पहले मैं यह क्रेडिबिलिटी स्टैबलिश कर देता हूँ कि क्यूं मैं आपको यह चीज बता सकता हूँ कि टॉफ फिफ्टी में रैंक कैसे लाई जा सकती, क्योंकि मैं खुद टॉफ फिफ्टी रैंकर मैंने All India Rank 42 अरजित की थी, जो की काफी अच्छा अचीबन माना जाता है उसके अलावा मैं INCH गोल मेडलिस भी हूँ और NTSC भी मैंने क्लियर किया हुआ है तो काफी सारे अचीबमेंट्स मेरे साथ जोड़े हुए हैं और मैं अपने अचीबमेंट्स के थुरू बच्चों को मेंटर करता हूँ अभी तर 10,000 स्टूडेंट्स को मैं मेंटर कर चुका हूँ और खास बात इसकी ये है कि मेरे बहुत सारे बच्चे बहुत अच्छी रैंक्स भी लाच चुके हैं बेस्ट राइंग मेरे थुरू AIR6 है और उसके अलावा बहुत सारे कोचिंग सेंटर्स के अंदर मैं अपनी सुविधाएं दे चुका हूँ और अब मैं आपके सलिए Unacademy प्लाटफरम पर आ गया हूँ और मेरा Unacademy का जो कस्टम URL है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं प्र बहुत इंपोर्टेंट चीज़ के कि Top 50 वर राएंग कैसी लाए जाए तो मैं बात करने वाला हूँ सबसे पहले First Learning की कि first learning के बारे में मैं बात करूँगा कि first learning का क्या मतलब होता नोड्स मेकिंग के बारे मैं रचा करूँगा value study material fix कैसी किया झाता है इसants emotion अबारा मैं LM थे टेस्टींग के बारे मियं रचा करूँगा फिर testing and analysis के बारे मैं मैं के लिए रिवाइज कैसे किया जाता है, खासकर अब दो attempt हो गए है, तो January के attempt में कैसे revise किया जाएगा, April के attempt में कैसे revise किया जाएगा, ये मैं आपके लिए discuss करूगा, फिर J-E Advanced का जो revision है, उसको कैसे manage किया जाएगा इसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे तो चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं first learning क्या होती है first learning देखिए first learning का मतलब होता है जो भी topic आप पहली बार पढ़ते हैं जैसे मान लिजे मेरे आने वाले lectures के अंदर आप sequence and series और quadratic equations पढ़ने वाले हैं ठीक है अब sequence and series को मान लिजा आप पहली बार पढ़ रहा है तो वो आपकी first learning होगी first learning के लिए क्या important होता है मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले चीज important होती है कि आपकी एक separate copy होनी चाहिए क्या होनी चीज़? separate copy जहां पे आप खुद notes बनाने वाले हो पहली learning सबसे important learning होती है अगर वो learning आपकी बहुत अच्छी हो जाती है तो मैं आपको ये चीज गारंटी दे सकता हूँ कि आपके जो आगे के efforts होंगे वो बहुत कम हो जाएगे तो मेरे भी जो आने वाले lectures है उसके अंदर हमेशा copy pan लेके बैठा है और एक एक चीज note down करना है क्योंकि बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ है ऐसी होती है जो teachers बताते हैं हमें जो बहुत सारे बच्चे नेगलेक कर जाते हैं क्योंकि आप खुद सोचिए कि एक class में मान दीजिए 100 बच्चे बैठे हैं और एक बहुत ही अच्छा IIT का teacher उनको पढ़ा रहा है उन 100 बच्चों में से सभी की rank अलग-अलग क्यों आती है क्योंकि हर एक बच्चे का first learning aptitude क्या बोला मैंने first learning aptitude different होता है first learning aptitude बहुत important term है FLA first learning aptitude बहुत अलग होता है कुछ बच्चों को होता है कि पहली बार में सब कुछ समझ में आ जाता है और उन्होंने बहुत अच्छे से notes बना लिए तो मैं आपको बता रहा हूँ कि उनके पास काफी ज़्यादा time होगा question practice करने का और काफी ज़्यादा time होगा revision करने का तो class में बिल्कुल attentive होके सुनना होता है इस चीज के लिए ये मेरा पहला ज्यान है आपको first learning सबसे important है आप ये कभी मत सोचिए कि मैं बाद में जाके पढ़ लूँगा इस class में अगर मेरे को कुछ समझ में नहीं भी आ रहा है तो मैं दूसरे chance ले लूँगा ऐसा कभी मत सोचिए first learning हमेशा first learning होती है ठीक है बहुत clearly notes बनाई है सारी definitions को बहुत properly लिखी है जो भी important points है उनको note बनाके इस तरह से box में बढ़ दिए तो क्या होगा जब आप copy पढ़ रहे होंगे ना अपनी first learning वाली तो आपको बहुत सारे boxes दिखेंगे और ये boxes के हमारी eyes को attract करके ये important point है तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखिए जैसे मान दीजे आपने x is equal to minus b plus minus root d by 2a लिखा तो इसको box में बंद कर दिए अब ये quadratic formula आपको हमेशा याद रहेगा तो ये मेरी तरफ से first learning है बहुत सबसे important चीज होती है बहुत ध्यान से concentration से सुनना है और एक चीज जो सबसे important है एक भी class miss नहीं करने एक भी class अगर आप miss करते हैं किसी भी reasons से अगर कुछ unforeseen event आ जाता है तो अब तो अलग बात है मगर कोशिश कीजिए कि ऐसा कोई भी event ना है class कभी भी नहीं छोड़नी होती है हमेशा ये चीज का ध्यान रखे तो मैं एक चीज और लिख रहा हूँ यहाँ पर attend class regularly ठीक है तो यह मेरी तरफ से पहला ग्यान था आपको first learning ठीक है चलिए move on करते है फिर notes making जैसा मैंने आपको बताया notes making बहुत important aspect होता है खासकर first learning के अंदर उसके अलावा कभी-कभी क्या होता है कि हम कुछ questions कर रहे होते हैं और उन questions को करते वक्त हम कुछ ऐसा working rule या फिर ऐसा concept से टकरा जाते हैं जो काफी important होता है right question practice करते हैं खासकर mathematics में यह बहुत होता है mathematics में कुछ short tricks होती है जो previous ही है JEE के questions करने से होती है कभी कोई बहुत standard books से करने को होती है तो वहां का जो aspect है आप उसको अपने notes का हिस्सा ज़रूर नहीं ठीक है अपने notes का हिस्सा ज़रूर नहीं so write all important topics and concepts in your notes आपनी first learning में तो करी रहे हैं ठीक है मगर अगर कुछ practice करते वक्त भी आप अगर कोई चीज आप टकरा रहे हैं तो उस चीज को भी आप लिखिए और उसको again box में बंद कर दीज़ें क्योंकि box में आप बंद करेंगे तब आपको याद होगा ठीक है उसके अलावा मैंने जो खुद नहीं किया था मैं क्योंकि chemistry olympiad में पर किया हो short notes ये एक बहुत important aspect अब देखो मैं पता है short notes कैसे बनाता था हर एक बंदे की learning aptitude अलग होती है ऐसा हो सकता है कि मुझे permutation combination एक बार में समझ में आ जाए किसी और बच्चे को ना है किसी को conic section बहुत अच्छे समझ में आ जाए मुझे ना है तो मैं क्या करता था जो चीज मुझे धंग से समझ में नहीं आती थी उनको मैं एक short notes में रख देता था क्यार ये चीज मैं हमेशा भूलता हूँ कि बही एक point से code of contact कैसे लिखी जाती है ये मैं हमेशा भूलता हूँ तो मैं इसको short notes में रख देता हूँ जब भी मुझे exam देना होगा तो मैं इस चीज को इस short notes का ज़रूर revise करके जाओगा क्योंकि बेटा क्या होता है कि जैसे मान इजे maths में टोटल में लागे 1500 concept है तो 1500 के 1500 concept आपके weak नहीं हो सकते है अगर 1500 के 1500 concept weak हैं तो वैसे भी IATJ में आपका कोई भी chance नहीं है तो कुछ ना कुछ concepts आपके अच्छे होंगे अगर इन concept से easy कोई question आ गया तो आप कर पाओगे क्योंकि एक ये बहुत बड़ा crime होता है बिटा कि अगर easy question आपने गलत कर दिया क्योंकि वो concept आपने छोड़ रखा था तो बहुत गड़बर हो जाती है तो जो भी top 50 rankers होते हैं जैसे मैं भी हूँ तो अगर मेरे साथ एक concept था homogenization of straight line somehow मैं हमेशा भूलता था हूँ तो मैंने उसको short notes में रख रखा था और जब भी exam होता था तो मैं end में उसको revise zero करके जाता था ताकि अगर उससे कोई simple question आ जा तो वो तो मेरे से होई जाए और मैं आपको बता रहा हूँ आप ज़रूर बनाए और short notes आप किसी और के ना ले किसी और के notes किसी और के ही होते हैं आपके notes नहीं होते हैं सबको individually खुद के notes बनाने चाहिए ऐसा मेरा मानना है तो I hope आपको ये चीज बहुत अच्छे समझ वाने notes making बहुत serious चीज होती बिटा अगर अभी तक आपको नहीं आई है notes making मेरा आने वाले time में एक और video आएगा जिसमें मैं ये discuss करने वाला हूँ कि notes किस तरह से बनाया जाते हैं और किस तरह से topics को tag किया जाता है बट वो आने वाले videos में आएगा तो मैंने notes का आपको थोड़ा सा brief दी दिया है हर एक top 50 ranker के notes बहुत अच्छे होते हैं वो short notes जरूर बनाते हैं और उनके हमेशा ये चीज़े clear होती है कि कौन से important topic है जो आने वाले है Am I clear? ठीक है चलिए अब move करते है fixing study material अब बेटा ये पता है बहुत important चीज़े है क्योंकि IITJ इतना well-known examination है कि इसका infinite study material है इतना सारा study material है कि आप खुद खो जाओगे maths की you would not believe more than 1000 books available है market के अंदर अलग-अलग कोई previous year questions दे देगा कोई trigonometry के लिए अलग से book दे देगा कोई algebra के लिए लग से book दे देगा आप मुझे बताइए क्या ये realistic है कि आप इतनी ज़्यादा books पढ़ सकते है आप मुझे बताइए नहीं पढ़ सकते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा आपना material fix करना पड़ेगा ठीक है अब मैं आपको बताता हूँ कैसे fix करना है दो तरह का material होता है एक होता है primary अब मान लीजिए आपने अनकेडमी का plus platform अपना रखा है ठीक है अनकेडमी के plus platform पे आपको sheets भी मिलती है DPPs भी मिलती है तो वो एक आपका material हो गया इसका मतलब आप अनकेडमी पे coaching ले रहे है तो coaching material एक primary material होता है ठीक है primary material क्या हो गया coaching दूसरा primary material होता है NCRT and exemplar अब पता ये second वाला बहुत important है जो बच्चे पता है हम इसे neglect करते हैं बच्चों को लगता NCRT तो बहुत simple होती है मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ J.E.Main एक ऐसा examination है जो CBSC conduct कराती थी पहले अब NTA कराती है CBSC की books कौन सी है NCRT तो आप मुझे बताओ J.E.Main के अंदर CBSC अपनी किताबों में से question नहीं देगी क्या बिल्कुल देगी तो NCRT करना तो वैसे भी कंपल सरी है क्योंकि J.E.Main के अंदर भी आता है उसके अलावा 12th board तो दोगे 12th board में अच्छी percentage चाहिए नहीं चाहिए आगे जाके cat के अंदर जब हम लोग का selection हो जाता है I.M. Ahmedabad के अंदर जा रहे होते हैं वहाँ पी पता है आपको 12th board का वेटेज होता है ठीक है तो NCRT पढ़ना तो हमारे लिए बिटा क्या है कंपल सरी है ये ज्यान आपको हमेशा ध्यान रखना है ठीक है तो अब primary source का क्या मतलब होता है बिटा primary source वो source होती है जिसको बार-बार लगातार पढ़ा जाता है समझे मतलब coaching material और NCRT दो ऐसी चीज़े हैं जिनको आपको बार-बार revise करना है इनके लिए separate copy बनानी है solve करने के लिए separate copy for solving बिटा बहुत detail में आपको बताने कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे जो मैंने खुद ने किया हुआ NCRT का अलग से solutions maintained उसी के अंदर exemplar के अलग से solutions maintained maths की जो coaching की sheet होती है उसके लिए अलग से copy बनाई है एक-एक question उसके अंदर solve किया है ताकि अगर मान लो मैं बाद में revise करता हूँ और उसमें मुझे question number 6 में दिक्कत आती है तो question number 6 मेरे पास available होगा उसका solution मेरा खुद का बनाया हुआ अगर मेरे कोस में doubts आते हैं तो मैं किस से पूछूँगा अपने guide से जब आप unacademy plus पे होंगे तो आप क्या करेंगे जो आपके mentors होंगे उससे doubt पूछेंगे और doubt की सुविधा है ठीक है तो doubt पूछके उसको अपनी copy में note down करेंगे आई बात समझ में तो ये primary source होती है अब देखिए second होता है secondary source secondary source का बहुत limited use होता है मान लीजिए आपको sum and difference of trigonometric ratio समझ में नहीं आया मान में ये particular topic आपको समझ में नहीं आया मुझे बढ़ फिर भी थोड़ी बहुत guidance की requirement है कुछ concept पढ़ना है चीक है बई आपके mentor ने आपको बोलना कि बिटा आप एक काम करो ये फला book पढ़ लो कोई भी X book पढ़ लो आप चीक है उस X book को आपको उठाना है वो आपकी secondary source होगे क्यों क्योंकि आपके mentor ने बताईए तो secondary source की क्या property होती बिटा recommended by mentor ये recommended by mentor होनी चाहिए तभी काम बनेगा वरना काम नहीं बनेगा कुछ भी random ली उठाके पढ़ोगे तो again बतादू मैं समुद्र है इसकी गहराई कभी नहीं नाप सकता है कोई नहीं आप पाया आप भी नहीं आप पाऊगे ठीक है ये होगे आपका recommended by अब recommend कर दिया अब आपने मानलो book खरीब ली अब पूरी book solve कर दिये क्या आपको नहीं it should have a definite start and क्या मतलब इसका आपके mentor ने आपको बताया कि आपको क्या करना है trigonometric ratios का sum and difference उसमें से पढ़ना है तो start मिलगे आपको कि भाई आपको पढ़ना है end क्या है उसमें से कुछ question solve कर लो समझ के question solve कर लो खता उसके पहले के 100 page या उसके बाद के 600 page से आपको कोई मतलब नहीं है जब तक आपके mentor आपको नहीं बोलते राइट यह मैं आपको क्यों बता रहा हूँ यह मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बेटा time limited है आपको पढ़ने है तीन subject और J advance का syllabus one of the lengthiest syllabus माना जाता है और इसके अंदर अगर आप time waste करेंगे तो आप मैं आपको बता देता हूँ कि आप नहीं ज़्यादा पढ़ पाएंगे ठीक है हमेशा मेरा कहने का मतलब है जो bottom line है वो यह है quality over quantity समझे मैं मेरी बात quality over quantity यह बहुत important चीज़ मैं बता रहा हूँ ठीक है हमेशा generally life का principle होता है कोई business भी करता है तो quality पर जाता ध्यान रखता है आपको भी यह करना है ध्यान रखिए इस चीज़ का quality quantity सब पर होने चीज़ है मतलब primary और secondary source choose करो secondary source केवल अपने mentor की guidance में solve करो और मत करो यह दोनों चीज़ आपको करने ही करने है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं so यह है testing and analysis अब देखो भई पढ़े जारो पढ़े जारो पढ़े जारो ठीक है दो साल की जो पढ़ाई होती है ना IIT के वो एक marathon है ठीक है अब कोई 42 km marathon जब दोडता है ना तो क्या होता है पता है आपको वो छुटे-छुटे target बनाता है कि मैं 3 km इतनी देर में दोड़ूँगा अगले 3 km इतनी देर में दोड़ूँगा अगले 3 km इतनी दोड़ूँगा और उन 42 km के बीच में बहुत सारे checkpoints आता है जहां पर बंदा अपना feedback लेता है कि मैं कितना तेज दोड़ रहा हूँ कितना slow दोड़ रहा हूँ फिर उसके साबसे वहाँ पर refreshments भी होते हैं वो सब चीज़ होती है तो आपकी IIT JE की preparation में भी ऐसे checkpoints होते हैं आपको directly सीधा 2 साल बाद exam ठोड़ी देना है मान रिज़े 2020 का आपका target है अब 2020 के अंदर जब JE advance होगा अभी आपके पास 10 महीन है अब 10 महीने बाद सीधा exam दोगे गया उसके बीच में भी कुछ करोगे न तो उसके बीच में जैसे मान रिज़े आपने आन अकैडमी की test series जोइन कर ली अब आपने test दिया weekly test दे रहे होगा एक test दिया उसका एक syllabus आपको पहले से defined होगा आपको पता होगा आपने उसको revise किया आपने test दिया test देने के एक temperament होता है आप हमेशा testing के अंदर कुछ pattern बनाते हो जैसे मान रिज़े आपने pattern बनाए कि भई मैं chemistry फहले solve करूँगा physics second number बे solve करूँगा maths third number बे solve करूँगा सबका अपना अपना pattern होता है आपने मान रिज़े एक pattern बनाया और इस pattern के साथ अपने experiment किया जिससे आपको best output मिल रहा है best output मतलब बिटा जरूरी नहीं होता कि जितना concert बच्चे को आता ना उतनी marks उसके आता है ऐसा नहीं होता मैंने उस question के अंदर 12 marks प्राप्त की मतलब तीन question थे तीनों में मिला के मैंने 12 marks प्राप्त की खेवल options पे और 12 marks प्राप्त करने के लिए मुझे तीन minute लगे खेवल तीन minute maths के अंदर इस level पे मैंने अपना aptitude बिल्ट कर रहा था और ऐसा नहीं था तुके मारे बने वो एक smart चीज थी तो वो क्या है कि मैंने practice कर रही थी by various test तो आप लोग भी क्या करेंगे कि test देंगे तो एक चीज जो clear हो गई हमें वो क्या है कि आपको periodic test देने periodic test मतलब weekly भी हो सकते हैं, by weekly भी हो सकते हैं यह periodic test देना है test में आपको अपनी strategy बनाने है जिससे आपको maximum output मिलता है इसके लिए मैं अलग से एक video बनाऊँगा कि proper strategy क्या होती है क्योंकि मुझे इसके अंदर mainly broad details discuss करनी है ताकि मेरे आगे के videos के भी आप के लिए भी आप इंतजार करें ठीक है फिर analysis अब देखें मान लिजे एक particular test हुआ उसमें conic section के तीन question थे तीनों गलत हो गया थे इसका मतलब conic section के revision की ज़रोता है आपको यह analysis होता है बड़ा यह feedback होता है आपको हमेशा feedback follow करके अपनी strategy को improve करना होता है ऐसा नहीं कि आपने आज एक plan मना लिया उसको 2 साल तक follow कर रहे है एक साल तक follow कर रहे है वो ही चलता है बीच-बीच में feedback मिलते रहने चाहिए और आपको मिलते भी है ठीक है जब आपको feedback मिलता है तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है तो उस feedback को आप implement करें ठीक है तो note down strength and weaknesses केवल weakness-weakness नहीं लिखनी है strength and weakness दोनों लिखनी है strength और weakness आपको दोनों लिखनी है Am I clear? ठीक है फिर उसके बाद जब आपने analysis कर लिया तो analysis करने के बाद आपको क्या करना है उसको अगले test में improve करना है मतलब आपने konic section फिर revise किया मांडी जए अगले test में वापसे konic section आ रहा है तो आपकी जो performance से वो improve होनी चीए वरना उस feedback का कोई मतलब नहीं है ठीक है जो जितने भी top 50 rankers होते हैं जैसे मैं आपना example भी दूँ मेरे को rotation dynamics में बहुत दिक्कत आती थी physics के अंदर ठीक है तो मैंने दो test में लगातार observe किया कि मैं अच्छा perform नहीं कर पा रहा हूँ तो जब मैंने यह observe किया उसके बाद मैंने क्या किया मैंने यह किया कि उसके short notes बना है उसको sir की guidance में जो मेरे mentor थे उनकी guidance में मैंने FC Verma में से solve किया और उसके बाद मैंने जो अगला test था जिसमें फुल सलिबस था 11th class का जिसमें rotation dynamics में बहुत अच्छे number का आया था उसमें मैंने काफी अच्छा perform किया and you would not believe physics में मेरे उस test में highest marks आया थे दो test के feedback के basis पर तीसरे test में मैंने improve किया और हर एक top 50 ranker ऐसा ही करता है यह चीज़ आपको no down करना है ठीक है तो last चीज़ कहा है take feedback constructively मतलब अगर कोई आपको teacher feedback दे रहा है न तो ऐसे मत सूची कि आपके अंदर कुछ वो गल्ती निकाल रहा है या कुछ भी कर रहा है constructively आप feedback को लीज़े ठीक है यह मेरी तरफ से आपको guidance है testing and analysis के लिए using buffer time अब क्या होता है कि जैसे इस बार दिवाली है 27 October की दिवाली है इस बार अब दिवाली break होंगे ठीक है दिवाली break में आपके बाद दो option है ठीक है एक आप अच्छे से दिवाली enjoy करें भाया दूज भी मनाए धन तेरस भी मनाए रूप चोदस भी मनाए हर तरह का त्योहर आप मना ले या फिर इस time को आप उन topics के अंदर लगाएं जो topics आपके week है ठीक है आप खुद सोचिए आपने revision किया हुआ है क्योंकि आप test दे रहें periodically आपने अपनी strength और weakness लिखी हुई है तो आपको पता है कि आपको किस एरिया में काम करना है कोई ऐसा बड़ा एरिया हो सकता है जिसमें लगातार तीन-चार दिन का आपको time चीए तो जो buffer time होता न दिवाली break हो गया या फिर जो बच्चे 11 से 12 के अंदर जाते है 11 से 12 के बीच का जो break हो गया ये buffer time बहुत अच्छे से utilize करना होता है आपके पास, मैं आपको बता तो अगर without plan आप buffer time में घुस जाओगे तो आप कुछ भी उसको use नहीं कर पाओगे Go with a plan जैसे मैं आपको बताता हूँ जब मेरा 12th class में, मैं 12th class के अंदर था जो मेरा buffer time था, उसके अंदर पता है मैंने क्या किया था उसके अंदर मैंने अपनी 11th class की inorganic chemistry पूरी revise की क्योंकि मेरे को ऐसा लग रहा था कि मैं भूल रहा हूँ तो यह आपको buffer time यूज करना है मैं लिख देता हूँ buffer time किस तरह के होते हैं एक तो दिवाली break ठीक है government holidays, independence रिवागर हो गया अब देखें मैं यह नहीं कह रहा क्या पता है, उन दिन में पढ़ते रही है थोड़ा से enjoyment करना ज़रूरी है मगर please plan out कीजे अगर आप plan out करेंगे तो आपकी weaknesses बचेंगे नहीं ठीक है, उसके अलागा 11th to 12th फिर J.E.Main 1 and boards boards and J.E.Advance यह कुछ broad, मैंने आपके लिखे हैं कि यह कुछ ऐसे buffers हैं जो आप utilize कर सकते हो ठीक है, तो please इनको बहुत अच्छे से इनके अंदर plan से जाओ इसमें कैसे कुछ चीज़ों का plan तो मैं आपके लिए अभी next slide में discuss करने वाला हूँ मगर आप कोशिश करो कि आपके दिमाग में कुछ ना कुछ इसके लिए plan जरूर चली भई, पहला buffer time जैसे मैंने बताया boards और I.I.T. J.E. कैसे manage करने ही अब आप देखो J.E.Main का examination दे चुके होंगे January में उसके बाद आपके schools में practicals होंगे और practicals के बाद आप board examination की तैयारी कर रहे होंगे अब एक ideal student बनाता हूँ मैं आपको बता रहा हूँ मेरी 12th board के अंदर 90% आई थी जो की काफी respectable percentage माने जाती है बहुत exceptional नहीं माने जाती है मगर respectable माने जाती है ठीक है तो मेरी 90% आई थी 12th board में अब आप मेरी advantage सोचिएगा मैंने physics, chemistry, maths की NCRT तो पूरी solve कर रही है 11th और 12th class की ठीक है उसमें मैंने यह भी देख रहा है कि solved example में कि answer लिखते कैसे यह भी मैंने कर रहा है अब मेरे साथ problem क्या है कीवल 2 subject की, 4th और 5th subject की 4th और 5th subject के अंदर क्या करना होता है उसको पढ़ना होता है 4th subject तो English ही होता है English आपने 10 तक continue कर रही है तो grammar part तो आपका होई जाएगा उसके लिए literature के लिए बहुत ample resources available है या फिर आप किसी teacher की help ले सकता है जो आपको solve करा दे 5th subject, economics हुआ, computer हुआ, physical education हुआ जो भी आपका 5th subject है वो भी आपको manage करना है physical education एक generally ऐसा subject है जिसका syllabus बहुत कम होता है आप लोगों ने, वो भी 5th subject का आप ध्यान रखी रहे होंगे तो उसकी strategy भी आपको उसी साब से बनानी है और मैं आपको बता दो 5th subject कोई बहुत बढ़ी चीज़ नहीं होती बटा अनलेस अगर आपने मानेजे physics, chemistry, math, bio और ले रखी है तब तो थोड़ा से बड़ा हो जाएगा मगर कोशिश कीज़े कि अगर 5th subject आपका इतना ज़्यादा syllabus वाला नहीं है तो उसको जल्दी-जल्दी करने की कोशिश करें चीक है, अब आपने ये सब कर लिया, अब as a top 50 ranker में बता रहा हूँ मैं जब physics के questions solve करता हूँ physics का मेरा paper है, मैं उसको लिए prepare कर रहा हूँ तो मैं साथ के साथ, थोड़ा बद J.E. advance के questions भी करता रहता हूँ समझे मेरी बात, मतलब मैंने J.E. advance की किताब ऐसे नहीं के एक बखसे में बंद करके रख दी है ऐसा नहीं करता मैं, मैं क्या करता हूँ मैं उसके साथ-साथ, J.E. advance की questions भी करता हूँ मानेजिए electricity में पढ़ रहा हूँ, electrostatics तो उसके साथ में क्या करूँगा, ये भी कर लूँगा calculus पढ़ रहा हूँ, maths का paper है, मेरा board का paper आने वाला तो calculus के J.E. advance के questions भी कर लिए तो जो-जो मेरे 12th board के syllabus में, उन सबका मैं revision करता रहा हूँ राइट, 11th का revision मेरा अलग से हो ही रहा था, पहले से ही हो रखा था ठीक है, तो ये तो हो गया, 4th और 5th subject में जो preparation leave होती है, बहुत होती, CBSC के अंदर वो preparation leave के अंदर आप आपने पहले से थोड़ा बात पड़ी रखा है, उसमें revise करी है और 3-4 दिन का lag आता है, मतलब उस समय आप IATJ की preparation नहीं कर पाएंगे तो उस समय आप छोड़ सकते हैं, कोई बड़ी बात है मगर जैसे ही आपका board exam खतम हुआ, आपको फटा-फट से J-Min 2 के लिए तयार होना होता है और उस समय आपके पास एक 14 days की strategy दिमाग में होना है क्योंकि J-Min 2 और boards के बीच में 14 days का फरक होता है दो हफ़ते में आपको एक ऐसा revision plan बनाना है, जिससे आप बिलकुल रंग में आ जाए और उसके बीच में आपको कम से कम 4 या 5 full syllabus paper attempt करने होंगे आप अगर आण academy की test series लेते हैं, तो आपको ये सब चीज़े सुविधाय मिलेगी ठीक है, फिर उसके बाद J-Min और IIT के बीच में आता है, वो भी हम लोग discuss कर लेता है managing olympiards and J-H, अच्छा, ये मैं एक important चीज़ बता लेता हूँ जितने भी बच्चे top 50 के aspirants होते हैं ना बिटा, वो उनके साथ एक common चीज़ होती वो सब physics olympiard, chemistry olympiard, astro olympiard, maths olympiard ये देना चाहते हैं 11th class के अंदर kvpy cleared होते हैं बहुत सारे बच्चे तो 12th class में जो बच्चे हैं जिनका 2020 में ये target है कि वो top 50 में rank लेके आए तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि मेरे इसाब से olympiards के लिए special कोई preparation आपको नहीं करनी चाहिए ये मैं आपको guidance दे रहा हूँ क्यूंकि मैंने भी chemistry olympiard के लिए special preparation नहीं की थी second stage थोड़ा सा difficult होता है मगर उसके लिए भी आपको special preparation नहीं करनी मैं आपको ये guidance इस context में दे रहा हूँ कि top 50 में आपको rank लानी कुछ बच्चे exceptional होते हैं वो दोनों manage कर लेते हैं मगर मैं आपको बता देता हूँ मैंने कोई भी special तयारी नहीं की थी chemistry olympiard के लिए syllabus के साथ साथ जो चीज़ें वो पढ़के गया था उससे हो जाता है अगर आपकी concepts clear है तो मगर special कुछ भी अलग ना करें छीके ये चीज़ आप लिख लीजिए मतलब note कर लीजिए do not hamper je for olympiards क्योंकि आपको आगे आपकी IIT rank से जाना जाएगा ना कि olympiards मैं आपको बतात लाइफ में ये बहुत काम आता है ठीक है चलिए तो ये अपनने अब managing olympiards and jee कर लिया अब jee main revision की बात कर लेते हैं जो top 50 rankers होता है उनकी सबसे पता usp क्या होते revision revision का कैसा solid mechanism होता है उनके पास कि मज़ा आ जाता है अब आप सोचिए मैंने अपने सारे notes लिख रहे हैं मेर सारे short notes मेरे पास हैं अब मैं 14 दिन की strategy भी बना सकता हूं 7 दिन की strategy भी बना सकता हूं एक महिने की strategy भी बना सकता हूं नवंबर तक आपको कोशिश करनी है कि आपका jee main का syllabus complete हो जाए दिसंबर को आपको पूरा use करना है किसके अंदर jee main और advance की jee main का revision में सबसे पहले तो jee memory को exam है ठीक है उसके अंदर आपको कम से कम 5-6 full syllabus paper देने online mode में CBT computer based test आपको कम से कम 5-6 देने ताकि आपको वहाँ पे जाके कोई surprise ना मिले तो यह चीज आपको ध्यान रखनी है ठीक है revision कैसे होगा इसकी broad मैं अलग से एक एक वीडियो बनाऊंगा मगर मुद्दे की बात क् special plan should be there और इस चीज के अंदर यह चीज ध्यान रखो mentors की guidance होनी ज़रूरी है ऐसा आप कोई सर्वग्याता नहीं हो अभी अभी आप बच्चे हो आपको mentors की requirement होगी तो revision plan जो भी बनाऊ mentors की guidance में बनाऊ clear unacademy plus platform पे जो भी आपके mentors हैं उनसे आप इसको discuss कर ठीक है अब last आता है managing je advanced division ठीक है अब आप आगये हैं April month के अंदर ठीक है April month में je min 2 दे दिया है आपने आपका सब बहुत अच्छा score है जो भी top 50 में rankers होते हैं उनका generalize 300 score तो होता ही है जिनकी top 50 में probable rank आनी होती है तो 300 score आपका आप बेगल खुश हो happy हो ठीक है अब आपके पास बचे हैं total मिना के 35 days 35 days में आपको J.E. main और advance के बीच का time utilize करना है अब देखो J.E. main में में कुछ चीज़ अलग होती है जैसे maths के अंदर अगर मैं बात करू mathematical reasoning अलग chapter होता है उसके अलावा statistics अलग chapter होता है कुछ aspects आसे होते हैं जो अलग होते हैं तो वो चीज़ अब खतम हो गई है J.E. advance में में कुछ अलग होता है तो J.E. advance का जो syllabus में difference है पहले तो उसको revise करो again J.E. advance के बहुत सारे mock test देने जरूरी है 6 कम से कम आप mock test दो computer based test और उसके अंदर आपको ये धियान रखना है कि 9-12-2-5 इस लिए मैं आपको ये चीज़ कह रहा हूँ कि कोशिश आपको करनी है कि एक अच्छा pattern आप बना सकें अपने लिए ताकि पहला और दूसरा दोनों paper आपका अच्छा जाए इसकी detailed strategy में आपको बताऊंगा मगर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो top 50 ranker होता है उसके पास एक top 50 में rank आपको लानी पड़ेगी तो basically ये top 50 में rank करा आखरी एक महीने दो महीने में नहीं आती इसके लिए concentrated effort लगता है मैंने आपको जो चीज बताइए starting से लेकर first learning से लेकर ending तक की सारी चीज़े बताइए first learning आपकी solid होनी चाहिए class में आपका behavior अच्छा होना चाहिए notes आपको feedback लेकर analysis करना चाहिए आपकी strength and weakness proper होनी चाहिए short notes आपके पास होने चाहिए उसके allow जो buffer times है उनको आपको अच्छे से utilize करना है boards के time पे JEE को नीच होना है JEE के time पे boards को नीच होना है JEE main होने के बाद आपको boards में लगना है one के बाद JEE उसके बाद board के बाद 14 दिन का जो buffer time आता है उसमें JEE main 2 का revision करना है फिर JEE main 2 से JEE advance के बाद जो 35 days आता है उसके अंदर एक proper strategy होनी चाहिए और यह सब के अंदर आपके पास एक अच्छा सा mentor होना चाहिए और वो जो mentor होगा वो आपकी नईया पार कराएगा तो यह मेरी तरफ से tips and tricks है so now I would like to conclude this session so I hope आपक तो यह मेरा जो session है वो काफी innovative लगा होगा और काफी inspiration लगा होगा ऐसे मैं बहुत सारे session करने वालो मगर उसके लिए आपको क्या करना है आपको subscribe करना है और जब आप subscribe करेंगे तो मेरे हर एक वीडियो का notification आपको मिलेगा आपको अगर मुझसे कोई भी doubt पूछना है तो at prashant42jan ठीक है so with your love and with my efforts और आपकी sincerity से हम लोग definitely कुछ ना कुछ बहुत अच्छा करेंगे thank you